जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा, जो मुस्कुरा रहा है उसे दर्द ने पाला होगा, जो चल रहा है उसी के पाँव में तो छाला होगा, जो चल रहा है उसी के पाँव में तो छाला होगा। बिना संघर्ष के इंसान चमक नहीं सकता, बिना संघर्ष के इंसान चमक नहीं सकता, जो जलेगा उसी दिए में तो उजाला होगा, जो जलेगा उसी दिए में तो उजाला होगा। जो मंजिलों को पाने की चाहत रखते हैं, जो मंजिलों को पाने की चाहत रखते हैं, वो समुद्रों पर भी पत्थरों से पुल बनाने की हिम्मत रखते हैं, वो समुद्रों पर भी पत्थर से पुल बनाने की हिम्मत रखते हैं। So hello my shimmering stars, today I Shaurya Grover welcome you all to this amazing platform of NCERT Wallah. Yes my shimmering stars, आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं एक न्यू चैप्टर, एक fresh chapter, that is biomolecules under our batch Sankalp batch. तो मेरे हिसाब से आप सभी का संकल्प कायम है और जैसे कि हमारे संकल्प बैच की ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में लास्ट चैप्टर है, तो I hope so अभी तक हमने जितने चैप्टर्स किए हैं आपको वो बहुत अच्छे से समझ आए हैं और आप क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर रहे हैं और रिवीजन भी कर रहे हैं। अगर रिवीजन अभी तक शुरू नहीं की है स्टूडेंट्स तो रिवीजन शुरू कर दीजिए, क्योंकि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का ये लास्ट चैप्टर है एंड I want भी आप ऑर्गेनिक केमिस्ट्री बहुत ही स्ट्रॉन्ग कर लें, क्योंकि अभी तक हमने सभी कॉन्सेप्ट बहुत डिटेल में स्टडी किए हैं, लेकिन वो कॉन्सेप्ट पढ़ने का तभी फायदा होगा जब आप उसे क्वेश्चन में अप्लाई करेंगे, और क्वेश्चन में अप्लाई करने के लिए आपको रिवीजन करनी बहुत जरूरी है। मार्क my words, revision के बिना कुछ भी नहीं हो सकता है। डेली चाहे आधा घंटा निकालिए, अगर आप आधा घंटा भी नहीं निकाल पा रहे हो रिविजन के लिए, इतना ज्यादा वर्कलोड है, तो एटलीस्ट स्टार्ट फ्रॉम फिफ्टीन फिफ्टीन minutes भी पंद्रह मिनट निकालने हैं जैसे तैसे करके। पहले दिन पंद्रह मिनट निकालिए, दूसरे दिन बीस मिनट निकालिए, फिर पच्चीस मिनट निकालिए, फिर आधा घंटा निकालिए। इस तरह से अपने एक पैटर्न को चेंज करने की कोशिश करो और रिवीजन को अपने शेड्यूल में डालने की कोशिश करो। ये सिर्फ केमिस्ट्री से रिलेटेड ही मैं नहीं कह रही हूँ, सभी सब्जेक्ट से रिलेटेड कह रही हूँ। रिवीजन के बिना आपका कॉन्सेप्ट समझा ना समझा एक बराबर है, तो रिवीजन जरूर करनी है जितना भी आपने पढ़ा है। जब तक रिवीजन चलेगी तब तक आप क्वेश्चन कर पाओगे, जैसे ही रिवीजन छोड़ दोगे तब आपको प्रॉब्लम आने लग जाएगी और हो सकता है क्वेश्चन भी ना सॉल्व हो। तो रिवीजन कीजिए, मैक्सिमम टू मैक्सिमम क्वेश्चंस लगाइए, है ना, और ऐसे ही हौसले के साथ आगे बढ़ते रहिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज हमारा चैप्टर biomolecules. आज हम करने लगे हैं लेक्चर नंबर वन ऑन biomolecules, जिसे हम दो ही Lectures में कवर कर डालेंगे। छोटा सा चैप्टर है, इंटरेस्टिंग चैप्टर है और इजी चैप्टर भी है, आपको बहुत अच्छा लगेगा करके इस चैप्टर को। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस लेक्चर के अंदर स्टूडेंट। सबसे पहले तो हम क्या टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। बेसिकली आज के इस लेक्चर में सबसे पहले तो हम ये स्टडी करेंगे biomolecules की इंट्रोडक्शन भी, ये चैप्टर है क्या एक्चुअल में, है ना। इसके बाद स्टूडेंट्स हम स्टडी करने वाले हैं इन डिटेल ऑन carbohydrates. तो आज के सेशन में हम क्या करेंगे, सबसे पहले तो हम करने वाले हैं इंट्रोडक्शन टू biomolecules.
उसके बाद स्टूडेंट्स हम देखेंगे अबाउट carbohydrates. हम carbohydrates के बारे में पढ़ेंगे और इन डिटेल हम ग्लूकोज के बारे में स्टडी करेंगे। इन डिटेल हम ग्लूकोज के बारे में स्टडी करेंगे, ठीक है। आगे जाकर हम फ्रक्टोज के बारे में भी देखेंगे। तो स्टार्ट करते हैं आज का हमारा सेशन सबसे पहले टॉपिक से, that is going to be the introduction to biomolecules. Biomolecules की अगर बात की जाए तो biomolecules बेसिकली होते क्या है, पहले इसको समझना होगा। बायोमोलिक्यूल स्टूडेंट्स क्या होते हैं, ये नेचुरली अकरिंग ऑर्गेनिक कंपाउंड्स होते हैं, ठीक है मैम, ये नेचुरली अकर करते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड्स है, इतना समझ आ गया। कहां पर होते हैं बेसिकली, ये एसेंशियल कॉन्स्टिट्यूएंट होते हैं, लिविंग ऑर्गेनिजम्स के अंदर पाए जाते हैं, डिफरेंट सेल्स के अंदर देखे जाते हैं। जैसे कि अगर मैं कहूँ स्टार्च है, सेलुलोज है, प्रोटीन्स है, आपके पॉलीसेकेराइड्स है, न्यूक्लिक एसिड है, ये सभी क्या है, ये सभी बायोमोलिक्यूल हैं। तो बायोमोलिक्यूल की क्या डेफिनेशन हो जाएगी, आइए लिखते हैं। Biomolecules क्या होंगे, आप मेरी बात ध्यान से सुनेगा, इसके साथ साथ आप एनसीईआरटी रीड कर लेंगे तो बहुत ही बढ़िया बात होगी। हालांकि हम सभी पॉइंट्स हमारे सेशन के अंदर कवर कर देंगे, अगर आप चाहते हैं तो आप एनसीईआरटी साथ साथ खोल के वहीं पर अंडरलाइन करके वहीं पर चीजें ऐड कर सकते हैं। But if you if you listen to my suggestions, तो मैं यही बोलूंगी जो भी मैं आपको लिखवाती हूँ उसको अपने हैंड से लिखिए। जब तक आप लिखोगे नहीं तब तक वो आपको याद नहीं होगा। सिर्फ सुनने से ही हमें कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं होता जब तक हम उसे खुद से नहीं करते हैं। तो साथ साथ नोट्स बनाते चलिए, साथ साथ स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते चलिए और जो जो इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स है उन्हें नोट करिए। साथ साथ एनसीईआरटी ओपन करने को इसलिए कहा ताकि आपके माइंड में क्लियर इमेज भी बनती चले, अच्छा हमने ये टॉपिक कर लिया, ओके हमने ये कॉन्सेप्ट स्टडी कर लिया, चलो नेक्स्ट टॉपिक पे चलते हैं। तो साथ साथ आप एनसीईआरटी रीडिंग करते जाओगे ना तो इजी हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अभी हमने एक, एक सेगमेंट पढ़ा है यहाँ पर, ठीक है। अब अपनी एनसीईआरटी उठाओ फटाफट से, you know this is a theoretical kind of a session, मतलब चैप्टर। इसके अंदर हाँ हमें स्ट्रक्चर्स बनाने हैं, तो स्ट्रक्चर्स बनाते टाइम अपनी नोटबुक उठाएंगे। उससे पहले जो रीडिंग वाला सेक्शन है, टॉपिक को समझो, रीडिंग करो, टॉपिक को समझो, रीडिंग करो, खत्म करो, साथ साथ एनसीईआरटी रीडिंग हो गई। तो ऐसे काम कर सकते हैं। अब मैंने बोला बायोमोलिक्यूल की डेफिनेशन लिख रहे हैं, तो biomolecules क्या होते हैं, biomolecules are naturally occurring, biomolecules are naturally occurring organic compounds, okay, they are naturally occurring organic compounds which are present as an essential constituent, present as an essential constituent of living organisms Present in different cells, present in different cells. अगर आप एग्जाम्पल लिखना चाहते हैं तो you can write cellulose, you can write starch, you can write nucleic acids etcetera. ठीक है, ये सभी क्या है, ये सभी biomolecules हैं। अब बारी आती है अभी, ठीक है मैम biomolecules तो पता चल गया क्या होता है, आपने उसके एग्जाम्पल्स भी दे दिए हैं। अब इसके अंदर बेसिकली हमने स्टडी किसके बारे में करना है, तो हम यहाँ पर सबसे पहले स्टडी करने वाले हैं अबाउट, uh, carbohydrate. सबसे पहले किसके बारे में स्टडी करेंगे, सबसे पहले carbohydrates के बारे में स्टडी करेंगे। अच्छा, carbohydrates क्या होता है पता है, जब carbohydrates को डिफाइन किया गया ना तो सबसे पहले ये कहा गया भी they are hydrates of carbon, लेकिन ये डेफिनेशन सब पे वैलिड नहीं थी। तो एक, अ, जो मॉडर्न डेफिनेशन आई, न्यू डेफिनेशन आई, जो कि हम हर कंपाउंड को अगर कार्बोहाइड्रेट है तो डिफाइन कैसे करेंगे, हम बेसिकली ये बोलते हैं भी carbohydrates क्या होते हैं, they are optically active polyhydroxy compounds. अब ये पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड भी हो सकता है, पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोनिक कंपाउंड्स भी हो सकते हैं। लेकिन उससे पहले मैंने एक शब्द का इस्तेमाल किया जो कि मैंने आपको बोला ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स। तो याद होगा हमने ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड के बारे में बहुत अच्छे से पढ़ा था हमारे इनिशियल चैप्टर्स के अंदर जब हमने ऑर्गेनिक केमिस्ट्री स्टार्ट की थी, है ना। तो अब इसकी अगर डेफिनेशन को ध्यान से हम गौर करें तो हमने क्या कहा, carbohydrates क्या होते हैं, carbohydrates को हम कैसे डिफाइन करते हैं, they may be defined as optically active polyhydroxy, मतलब एक से ज्यादा हाइड्रोक्सी ग्रुप वहां पर प्रेजेंट होना, ठीक है जी। अब पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड भी कहला सकते हैं वो, या फिर पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन्स भी कहला सकते हैं, ठीक है। Which produces such units on hydrolysis, जो हाइड्रोलिसिस पे कुछ प्रोडक्ट्स को यील्ड करते हैं। अभी मैं आपको कुछ एग्जांपल दिखाने लगी हूँ जिससे आपको ये जो डेफिनेशन है ना ये बहुत ही अच्छे से क्लियर हो जाएगी भी यहाँ पे कहना क्या चाह रहा है। अगर मैं यहाँ पर इसका एक एग्जाम्पल लेकर के चलूं, फॉर एग्जाम्पल हम बात करते हैं, अ, ग्लूकोज की बात कर सकते हैं, फ्रक्टोज की बात कर सकते हैं, सुक्रोज की बात कर सकते हैं, तो वो सभी क्या है, वो carbohydrates हैं। वो सभी किस कैटेगरी में आएंगे, carbohydrates की कैटेगरी में। एग्जाम्पल लिखते हैं, एग्जाम्पल क्या है, ग्लूकोज का नाम लिया मैंने, मैंने बोला फ्रक्टोज है, मैंने क्या कहा, फ्रक्टोज है, मैंने क्या बोला, सुक्रोज है। चलिए इसको देखते हैं ध्यान से। अगर मैं ग्लूकोज की बात करती हूँ, ग्लूकोज की बात करें, चलिए सबसे पहले हम ग्लूकोज की बात करते हैं। What is the molecular formula of glucose? Glucose का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला आप सब वाकिफ है, इसे C six H twelve O six. क्या होता है, C six H twelve O six, सभी को पता है, है ना, नहीं पता तो पता चल गया। अच्छा, अब यहां पर ग्लूकोज एक कार्बोहाइड्रेट है, और ग्लूकोज किस तरह का कार्बोहाइड्रेट है, बेसिकली ये पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है। ये क्या है, ग्लूकोज, ग्लूकोज है पॉलीहाइड्रोक्सी पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, क्योंकि इसके अंदर क्या है, एल्डिहाइडिक ग्रुप आपको देखने को मिलेगा। अभी हम इन डिटेल ग्लूकोज के बारे में स्टडी करेंगे, फ्रक्टोज के बारे में स्टडी करेंगे, तो आप जानेंगे इनके स्ट्रक्चर में भी इसे पॉलीहाइड्रोक्सी क्यों कहा गया। इसके अंदर एक से ज्यादा हाइड्रोक्सिल ग्रुप है तो उसे देखकर पॉलीहाइड्रोक्सी कहा गया। और दूसरी बात, इसके अंदर एल्डिहाइड ग्रुप देखने को मिलता है। अब बारी आती है किसकी, दूसरी बारी आती है फ्रक्टोज की। अगर मैं फ्रक्टोज की बात करती हूँ तो फ्रक्टोज का क्या मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है बताओ? अगर आपको नहीं पता तो मैं बता देती हूँ। फ्रक्टोज का भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला ग्लूकोज के मॉलिक्यूलर फॉर्मूला से भाई सेम होता है। अच्छा मैम, अगर सेम होता है तो डिफरेंस कहां पर आता है? हमारा जो ग्लूकोज है वो पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड कंपाउंड है, जबकि फ्रक्टोज जो है वो पॉलीहाइड्रोक्सी कीटो कंपाउंड है, कीटोनिक कंपाउंड है। तो यहां पर इसका फॉर्मूला भी सेम है, C six H twelve O six ही है, लेकिन ये क्या है, ये है पॉलीहाइड्रोक्सी, ये क्या है, ये है पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन, क्योंकि यहां पर एक से ज्यादा हाइड्रोक्सी ग्रुप तो है लेकिन कीटोन प्रेजेंट है। क्या प्रेजेंट है? कीटोन। जबकि ग्लूकोज में क्या प्रेजेंट है? एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है। अभी दोनों का स्ट्रक्चर देखेंगे तो आप डिफरेंशिएशन कर पाएंगे, डिफरेंशिएट कर पाएंगे, समझ पाएंगे भी मैं क्या कह रही हूं यहां पर। चलिए तीसरे कंपाउंड की बात करते हैं। तीसरा आता है सुक्रोज। क्या आता है? सुक्रोज आता है। अच्छा, सुक्रोज का क्या मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है? सुक्रोज का होता है C twelve H twenty two O eleven. क्या होता है इसका? होता है C twelve H twenty two O eleven. ठीक है मैम, तो मैम अब ये बताइए ये क्या होता है? देखो अभी ना डेफिनेशन पर वापस आते हैं, समझते हैं डेफिनेशन को ध्यान से। वो कहते हैं कार्बोहाइड्रेट को हम कह सकते हैं ऐसे optically active polyhydroxy aldehyde, polyhydroxy aldehyde भी हो सकता है, पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन भी हो सकता है, या फिर, या फिर और ध्यान से सुनना अब, और the compounds which produces such units on hydrolysis, ऐसे कंपाउंड्स जो इन यूनिट को प्रोड्यूस करते हैं हाइड्रोलिसिस पे। सुक्रोज एक ऐसा कंपाउंड है जिसके अगर हम हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज प्रोड्यूस होता है, यानी कि क्या प्रोड्यूस होता है, यानी कि पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड और पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन प्रोड्यूस होता है। समझ पा रहे हो कहानी? समझ पा रहे हो क्या कहा? ये कहा कार्बोहाइड्रेट क्या होते हैं, पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड होंगे या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन होंगे। इतना कहानी समझ आई ना? या फिर ऐसे कंपाउंड होंगे जिनके हाइड्रोलिसिस करवाने पर आपको पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड मिलेगा या पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन मिलेगा। समझे कहानी? तो मैंने पहले यही तो बताया, ये आपका पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, let us say this is your polyhydroxy ketone है, तो ये दोनों क्या है, कार्बोहाइड्रेट है। अब मैं ऐसे कंपाउंड की बात कर रही हूँ जिसकी हाइड्रोलिसिस करवाओगे, जैसे सुक्रोज की अगर हम हाइड्रोलिसिस करवाते हैं तो हमें यहाँ पर क्या देखने को मिलता है, हमें पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड या कीटोन जैसे कंपाउंड देखने को मिलते हैं। और लेट मी टेल यू, जब सुक्रोज की हाइड्रोलाइसिस होती है तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज ही प्रोड्यूस होता है। अब ग्लूकोज का क्या फॉर्मूला होता है, C six H twelve O six होता है। सिमिलरली फ्रक्टोज का भी सेम फॉर्मूला होता है, C six H twelve O six होता है। तो यहां से क्या मिल रहा है हमें, यहां से हमें ग्लूकोज यानी कि पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड भी मिल रहा है और फ्रक्टोज यानी कि पॉलीहाइड्रोक्सी कीटोन भी देखने को मिल रहा है। तो I hope सब आपको जो कार्बोहाइड्रेट्स की बेसिक डेफिनेशन है वो इस एग्जाम्पल से बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होगी। इसको पहले लिख लो, इसको पहले फटाफट से लिख डालो।
फटाफट से लिख डालो। अच्छा, अब carbohydrates की डेफिनेशन तो समझ ली है, अब इसकी क्लासिफिकेशन करते हैं, है ना। अब हम इसकी क्लासिफिकेशन करते हैं। तो चलिए क्लासिफिकेशन की अगर सबसे पहले बात की जा रही है तो क्लासिफिकेशन का मतलब क्या है, वो कितनी कैटेगरीज में फर्दर कैटेगराइज किया गया, कितने टाइप्स हैं इसकी बेसिकली। तो carbohydrates को हम डिफरेंट कैटेगरीज में कैटेगराइज करते हैं। सबसे पहली कैटेगरी आती है मोनोसेकेराइड्स। क्या होता है सबसे पहली कैटेगरी आपकी क्लासिफिकेशन में, आप क्या स्टडी करने वाले हो? You are going to study about monosaccharides. सबसे पहले किसकी बात करेंगे? सबसे पहले मोनोसेकेराइड्स की बात करेंगे। अब ना देखो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री ले लो या केमिस्ट्री की बात कर लो, आपका कोई भी टॉपिक है ना, आपको उसको रट्टा नहीं लगाना है, आपने उसको समझना है, सीधी सी बात है। अगर आपको उसकी डेफिनेशन याद नहीं आ रही है तो just look at the compound name और उसको सोचो, एक बार उस पर गौर करो। क्या लिखा है मोनोसेकेराइड। क्या लिखा है? मोनोसेकेराइड। मोनो का मतलब क्या होगा? मोनो का मतलब होता है सिंगल, यानी कि वन यूनिट। समझने के लिए सीधी सी बात है, मोनो का मतलब क्या है? वन यूनिट है, मतलब एक यूनिट की बात करी गई है, सिंगल यूनिट की बात की गई है। अच्छा, अगर मोनोसेकेराइड्स को मुझे डिफाइन करना हो तो मोनोसेकेराइड्स में क्या होता है? मोनोसेकेराइड्स में नॉन हाइड्रोजाइबल carbohydrates आते हैं जिनकी हम हाइड्रोलिसिस नहीं करवा सकते। कहने का ये मतलब है जिनकी हम हाइड्रोलिसिस नहीं करवाएंगे वो carbohydrates हमारे मोनोसेकेराइड्स कहलाते हैं। अब जैसे कि एग्जाम्पल अगर आप ले लो तो ग्लूकोज है, फ्रक्टोज है, इनको आप फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं करवा सकते हो। तो क्या होगा यहाँ पर, हम ये कह सकते हैं they are not hydro, they are not hydrolysed further, they are not hydrolysed further. Example लेना चाहते हो तो you have an example of glucose. अभी आपने फॉर्मूला देखा क्या है, C six H twelve O six, क्या है ये ग्लूकोज। आप इसकी फर्दर हाइड्रोलिसिस नहीं करवा सकते हो। अच्छा मैम, और क्या एग्जाम्पल हो सकता है? फ्रक्टोज हो सकता है। फ्रक्टोज का भी मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, but there is different functional group in both of them, है ना। इतना तो आप सबको पता है। अच्छा, इसके अलावा और हम क्या बोल सकते हैं? गैलेक्टोज बोल सकते हैं, राइबोज बोल सकते हैं। तो ये सभी किस कैटेगरी में आ जाते हैं? ये सभी आपके मोनोसेकेराइड्स में आ जाते हैं। गैलेक्टोज हो गया, राइबोज हो गया, ये सभी किस में आएंगे? मोनोसेकेराइड की कैटेगरी में फॉल करेंगे। अच्छा, इसके अलावा मैम मोनोसेकेराइड्स के बारे में हम और क्या जान सकते हैं? That they are soluble in water. ये क्या होते हैं? ये पानी में सॉल्युबल होते हैं। तो you can even write it over here, they are soluble in water, they are soluble in water, ये वाटर में सॉल्युबल होते हैं। क्लियर हुआ? अच्छा, अब मैंने आपको मोनो का तो बता दिया था वन यूनिट है। सैकेराइड का मतलब क्या होता है? शुगर। इन शॉर्ट हम शुगर कहते हैं, ठीक है। इसको सैकेरॉन वर्ड से डिराइव किया गया है, जिसका मतलब शुगर होता है, जो कि स्वीट इन टेस्ट होता है। तो मोनोसेकेराइड्स is basically mono मतलब सिंगल यूनिट ऑफ शुगर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या है, they are not hydrolysed further, जैसे कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज, गैलेक्टोज, राइबोज, और they are soluble in water. तो ये ऊपर ऊपर से मैंने आपको बता दिया है what are monosaccharides, जो कि आपको पता होना चाहिए स्टूडेंट्स बहुत अच्छे से। सबसे पहले आप इसको नोट कर लीजिए so that we can move on to our next category, that is disaccharide.
पहला तो क्या है, पहला हमारा है मोनोसेकेराइड। सेकंड कैटेगरी कौन सी है, डाइसेकेराइड। आइए सेकंड कैटेगरी के बारे में भी लिखते हैं। चलिए ध्यान से सुनेगा, जब मैं डाइसेकेराइड्स की बात करती हूँ तो disaccharides, again di stands for two, di का मतलब क्या हुआ यहाँ पर, टू हुआ, मतलब यहाँ पर मुझे टू यूनिट्स ऑफ शुगर मिलने वाले हैं, ठीक है। टू यूनिट्स ऑफ शुगर का मतलब क्या होगा, मतलब ऐसे हमें यूनिट मिलने वाले हैं, मोनोसेकेराइड्स के मिलने वाले हैं ऑन हाइड्रोलिसिस। मतलब किसी कंपाउंड के अगर आप हाइड्रोलिसिस करोगे तो आपको दो यूनिट वहां से मिलेंगे। तो two units of monosaccharides are given on hydrolysis, this is referred to as a disaccharides. तो यहाँ क्या लिखेंगे, two units, two units of monosaccharides. Monosaccharides क्या होते हैं, जिनके हम हाइड्रोलिसिस नहीं करवा सकते हैं। Monosaccharides are given on hydrolysis. अच्छा, अभी इसका एग्जाम्पल आप करके हटे हो, अभी जस्ट अभी हमने इसका एग्जाम्पल किया है जिससे आपको ये बहुत ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। दूसरी चीज़, ये भी सॉल्युबल होते हैं वाटर में, तो मैंने ये चीज़ इसके साथ ही लिख दिया। अब इसका एग्जाम्पल अभी किया क्या है, सुक्रोज। जब आप सुक्रोज की हाइड्रोलिसिस करवाते हो, जब आप सुक्रोज की हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो you obtain glucose as well as you obtain fructose. तो यहाँ पर देखो आपको दो यूनिट मिली ना, एक ग्लूकोज मिला और एक फ्रक्टोज मिला, तो ये इसका एग्जाम्पल हो जाएगा। क्या सभी को क्लियर है इतना? हाँ जी एवरीवन, चलो इसको भी लिख लो फटाफट से, फटाफट से इसको लिख लीजिए। अच्छा चलिए, now we are moving to your NCERT lines. हम एनसीईआरटी से भी लाइंस को रीड करते चलेंगे तो थोड़ा इजी हो जाता है, कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है, क्रिस्टल क्लियर हो जाता है, है ना। चलो अब एनसीईआरटी में लाइन वहां पे मार्क करके देखेंगे क्या क्या लिखा है। Carbohydrates are classified on the basis of the behaviour on hydrolysis. भी हाइड्रोलिसिस पे वो क्या हमें प्रोड्यूस करके देता है। They have been broadly divided into three groups, majorly three groups में डिवाइडेड है। पहला उसने बोला है मोनोसेकेराइड्स। मोनोसेकेराइड्स क्या होते हैं? A carbohydrate that can not be hydrolysed further to give simpler units of polyhydroxy aldehydes या कीटोन्स। इनको हम फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते। इन शॉर्ट हम ये यहाँ पर बोल रहे हैं। क्या कहा हमने? Carbohydrate can not be hydrolysed further to give simpler unit of poly, uh, hydroxy aldehyde या कीटोन, इसे कहते हैं monosaccharide. About 20 monosaccharides are known to occur in nature. Some common examples are glucose, fructose, ribose, etc., जो कि हमने अच्छे से पढ़ लिया है। आई होप सो आप सबको भी ये सब चीज क्लियर हो चुकी होगी। चलिए students, now moving on to the next category. Uh, इन्होंने डायरेक्टली मोनोसेकेराइड्स के बाद ओलिगोसेकेराइड्स को एक्सप्लेन किया, but no need to worry about it. आइए हमने डाइसेकेराइड्स के बारे में भी स्टडी कर लिया। Now comes the third category. In short NCERT के अकॉर्डिंग सेकंड कैटेगरी है, बट यस हमने डाइसेकेराइड को स्टडी किया, जो कि आप यहाँ पर पढ़ोगे, ओलिगो के अंदर भी वो मेंशन कर रहा है। ओलिगोसेकेराइड्स क्या होते हैं पहले इसको देखते हैं। ओलिगोसेकेराइड्स क्या कहता है? Carbohydrates that yield two, two देगा तो क्या होता है, वो डाई होता है।
टू होगा तो वो क्या होगा, डाइसेकेराइड होगा, जो कि हमने इंडिविजुअली देख लिया है ना। तो वो क्या बोलता है, ओलिगोसेकेराइड्स ऐसे Carbohydrates होते हैं that yield 2 to 10 monosaccharide units, जो 2 से लेकर 10 मोनोसेकेराइड यूनिट्स की प्रोडक्शन कर सकते हैं ऑन हाइड्रोलिसिस, ऑन हाइड्रोलिसिस, ठीक है। तो उन्हें हम क्या बोलेंगे, ओलिगोसेकेराइड्स बोलेंगे। इनकी फर्दर कैटेगराइजेशन की जाती है डाइसेकेराइड्स में, ट्राइसेकेराइड्स में, ठीक है। यहाँ एक सॉरी कट कर देना, डाइसेकेराइड्स, ट्राइसेकेराइड्स, टेट्रासेकेराइड्स में। ट्राई का मतलब 3 हो जाएँगे, टेट्रा का मतलब क्या हो जाएगा, 4 हो जाएगा। अच्छा, अब इसी से एक एग्जांपल याद आता है रेफिनोज का। क्या एग्जांपल है, रेफिनोज। रेफिनोज क्या है, रेफिनोज एक तरह का ट्राइसेकेराइड है। रेफिनो-, रेफिनोज क्या है, ये एक ट्राइसेकेराइड है। मतलब क्या है, ट्राई का मतलब ये 3 यूनिट्स में ब्रेक करेगा हाइड्रोलाइसिस करवाने पे। तो जब आप इसकी हाइड्रोलाइसिस करवाओगे स्टूडेंट्स, जब आप इसकी हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो ये किसमें हाइड्रोलाइज होगा, ये ग्लूकोज में, फ्रक्टोज में और गैलेक्टोज में हाइड्रोलाइज होगा। किसमें, अ, हाइड्रोलाइज कर जाएगा ये, ये 3 मोनोसेकेराइड्स यानी कि ग्लूकोज, फ्रक्टोज और गैलेक्टोज में हाइड्रोलाइज कर जाएगा। तो ये एक काइंड किसकी है, ओलिगोसेकेराइड की है। इन शॉर्ट हम डाइसेकेराइड को भी ओलिगोसेकेराइड में कैटेगराइज करते हैं। चलिए, ट्राई में क्या हो गया, अभी 3 यूनिट्स में वो फर्दर स्प्लिट हो रहा है, टेट्रा में क्या होगा, अभी वो 4 में स्प्लिट हो रहा है, है ना। Depending upon the number of monosaccharides they provide on hydrolysis, कितने वो मोनोसेकेराइड देते हैं उसी के बेसिस पे उसका नाम रखा गया। अगर तो 2 यूनिट प्रोड्यूस हो रहे हैं तो डाइसेकेराइड है, अगर 3 यूनिट प्रोड्यूस हो रहे हैं तो ट्राइसेकेराइड है, अगर 4 यूनिट प्रोड्यूस कर रहा है तो भाई वो टेट्रासेकेराइड है, है ना। आगे देखो, amongst these the most common are disaccharides. Most common कौन से, डाइसेकेराइड वाले हैं। The two monosaccharide unit obtained on hydrolysis of a disaccharide may be same or different. वो कहता है सेम भी हो सकते हैं, डिफरेंट भी हो सकते हैं डाइसेकेराइड से जो यूनिट मिलते हैं। जैसे उसने एग्जांपल लिया, अभी हमने सुक्रोज के मॉलिक्यूल के हाइड्रोलाइसिस करवाई, जो कि अभी हम कर चुके हैं, हमने देखा है। क्या देता है वो, 1 मॉलिक्यूल ग्लूकोज का देता है और 1 मॉलिक्यूल फ्रक्टोज का देता है। वेयर एज माल्टोज जो है, अब उसने माल्टोज का भी एग्जांपल दिया है, माल्टोज जो है वो 2 मॉलिक्यूल्स ग्लूकोज ग्लूकोज के ही देता है। तो उसने हमें सुक्रोज और माल्टोज दोनों का एग्जांपल दे दिया, which is a kind of a disaccharide, जो 2 यूनिट प्रोड्यूस करते हैं Carbohydrates के। क्या सभी को क्लियर हुआ इतनी सी चीज? चलो अब इसके बाद ओलिगोसेकेराइड्स के बाद लास्ट कैटेगरी जो आती है वो आती है पॉलीसेकेराइड। क्या है पॉलीसेकेराइड, ध्यान से देखेंगे। Carbohydrates which yield large number of monosaccharide unit. अब देखो अभी तक ओलिगो में हमने कहा अभी 2 से लेकर 10 यूनिट वाले जो हैं मोनोसेकेराइड्स जो हाइड्रोलिसिस पे देते हैं वो ओलिगो की कैटेगरी में फॉल करते हैं। लेकिन अगर बहुत ही ज्यादा मात्रा में आपको मोनोसेकेराइड यूनिट की प्रोडक्शन देखने को मिलती है हाइड्रोलाइसिस पे तो वो पॉलीसेकेराइड कहलाता है, है ना। चलो इसको रीड करते हैं, क्या कह रहे हो यहाँ पर, carbohydrate which yield a large number of monosaccharide unit, जो बहुत ही ज्यादा मात्रा में मोनोसेकेराइड यूनिट को देते हैं ऑन हाइड्रोलाइसिस, उसे पॉलीसेकेराइड कहा जाता है। सम कॉमन एग्जांपल उसने हमें दे दिया, स्टार्च ले लो, सेलुलोज ले लो, ग्लाइकोजन, गम्स एक्सेट्रा, ये सभी किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, पॉलीसेकेराइड्स में करते हैं।
पॉलीसेकेराइड्स क्या होते हैं? They are not sweet in taste, taste में ये स्वीट नहीं होते हैं, hence they are also called non sugars. अभी देखो मैंने आपको बोला ना सेकेराइड्स क्या होते हैं, सेकेराइड्स आर बेसिकली सैक्रोन से वर्ड आया है जिसका मतलब होता है स्वीट होना, मीठा होना, शुगर होना। तो इन शॉर्ट अगर वो सब शुगर है तो हमने यहाँ पर बोल दिया अभी पॉलीसेकेराइड ऐसी कैटेगरी में आते हैं, इन्हें नॉन शुगर कहा जाता है क्योंकि ये टेस्ट में स्वीट नहीं होते। तो एक नई बात आपको सीखने को मिली, एक नई बात जानने को मिली, आपको पता चला। अब यहीं से ना हम शुगर को थोड़ा सा इन डिटेल लिखेंगे शुगर के बारे में, मतलब जितना हमने अभी तक पढ़ा एक बार उसको हम समराइज करते हैं। तो समराइज करते करते मैं ये कह सकती हूँ भी शुगर क्या होते हैं, शुगर होते हैं मेरे मोनोसेकेराइड्स या ओलिगोसेकेराइड्स, जो क्या होते हैं which are crystalline solid basically, ठीक है। शुगर जो होते हैं ना वो पानी में सॉल्युबल होते हैं, they are sweet in nature, उन्हें शुगर कहा जाता है। जबकि मैं जो नॉन शुगर की बात करती हूँ, नॉन शुगर वाली कैटेगरी में मेरा कौन आएगा, नॉन शुगर की कैटेगरी में मेरा पॉलीसेकेराइड आएगा। तो मुझे इसके बारे में पता होना चाहिए। So now let us write about sugars in detail. चलो यहीं से लिख लेते हैं। अच्छा, अब हम शुगर्स के बारे में लिखते हैं। तो शुगर्स क्या होते हैं, शुगर्स की कैटेगरी में अभी हमने देखा पिछले दोनों केसेस में, मोनो में भी लिखा, ओलिगोसेकेराइड्स में भी लिखा, अभी वो वाटर में सॉल्युबल होते हैं। तो शुगर क्या होते हैं, sugar basically are monosaccharides, sugar basically are monosaccharides and oligosaccharides, monosaccharides and oligosaccharides, ये दोनों किस कैटेगरी में फॉल करते हैं, शुगर में। तो they are basically crystalline solid, ठीक है, are crystalline solid, are crystalline solid, they are soluble in water, ये वाटर में सॉल्युबल होंगे, they are soluble in water, ये वाटर के अंदर क्या होंगे स्टूडेंट्स, ये वाटर के अंदर सॉल्युबल होंगे। अच्छा, अब इसके एग्जाम्पल की अगर मैं बात करती हूँ, ये तो पता है ना शुगर है तो स्वीट इन टेस्ट है। अच्छा, अब यहाँ पर इसका एग्जाम्पल अगर हम बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल ग्लूकोज हो जाएगा, इसका एग्जाम्पल फ्रक्टोज हो जाएगा, मतलब वो सब एग्जाम्पल हो जाएँगे जो कि मोनोसेकेराइड की कैटेगरी में भी फॉल कर रहे हैं, जो कि हमारे ओलिगोसेकेराइड की कैटेगरी में फॉल कर रहे हैं। लेकिन अगर यहीं पर मैं नॉन शुगर की बात करूँ, अगर मैं यहीं पर नॉन शुगर की बात करूँ तो नॉन शुगर कौन सा होगा, नॉन शुगर अभी हमने देखा, नॉन शुगर कौन सा होगा मैम, पॉलीसेकेराइड होगा। नॉन शुगर कौन सा होगा, पॉलीसेकेराइड्स क्या होते हैं, वो नॉन शुगर होते हैं, दे आर नॉन शुगर। अच्छा, यहीं से ना अभी शुगर की जब बात हो रही है तो शुगर को हम फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं रिड्यूसिंग शुगर और नॉन रिड्यूसिंग शुगर में। तो आइए उसके बारे में देखते हैं। उससे पहले एक बार इसको नोट डाउन कर लो फटाफट से, इसको लिख लो फटाफट से। अच्छा चलो, अब मैंने जैसे कि बोला भी हम शुगर को, अ, फर्दर कैटेगराइज कर सकते हैं, so let us write the types of sugar.
अब हम लिखने वाले हैं यहाँ टाइप्स ऑफ शुगर। तो शुगर की अगर हम बात करते हैं तो सबसे पहली टाइप जो हमारे पास आती है that comes out to be reducing sugar. कौन सी शुगर आती है सबसे पहली? रिड्यूसिंग शुगर आती है। अच्छा, अब रिड्यूसिंग शुगर के बारे में देखो क्या होता है। अ, अभी हमने जो पिछला चैप्टर पढ़ा था ना, उनके अंदर हमने ना दो तरह के रिएजेंट पढ़े थे। We studied about the Fehling solution as well as the Tollens reagent, है ना। तो अगर मैं रिड्यूसिंग शुगर की बात करती हूँ तो रिड्यूसिंग शुगर में ये बोलती हूँ भी जिसके अंदर फ्री एल्डिहाइड या कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट होगा और जो उन दोनों को रिड्यूस कर देगा, फेलिंग सोल्यूशन को भी टॉलेंस रिएजेंट को भी, तो वो रिड्यूसिंग शुगर कहलाएगा। ठीक है, क्या बोला मैंने यहाँ पर? मैंने बोला विच कंटेन्स एटलीस्ट, मतलब फ्री एल्डिहाइड या कीटोनिक ग्रुप वहां प्रेजेंट होना चाहिए। तो हम क्या लिखेंगे? Uh, this contains, this contains free aldehyde, aldehyde और कीटोनिक ग्रुप, एल्डिहाइड और ketonic group which reduces, which reduces Fehling solution और टॉलेंस रिएजेंट, वो क्या कहलाएगा? Are referred as reducing sugar, are referred as, are referred as reducing sugar. उसे रिड्यूसिंग शुगर कहा जाएगा। जितने भी मोनोसेकेराइड्स हैं they all lie in the category of reducing sugar. ठीक है, अब बारी आती है अभी भाई रिड्यूसिंग शुगर तो ही होते हैं, but what are non reducing sugar, जिसके अंदर कोई भी फ्री एल्डिहाइड या कीटोनिक ग्रुप प्रेजेंट नहीं होगा और जो उसमें रिड्यूस नहीं होगा। ठीक है, तो यहाँ पर आएगा मतलब बेसिकली ऑल मोनोसेकेराइड्स, लेकिन सुक्रोज ऐसा एग्जाम्पल है जो नॉन रिड्यूसिंग में आएगा। तो नॉन रिड्यूसिंग शुगर लिख लो पहले। नॉन रिड्यूसिंग शुगर में क्या आएगा? Which do not have, which do not have free aldehyde, free aldehyde और ketonic group, free aldehyde और ketonic group, hence do not reduce, hence do not reduce Fehling solution, do not reduce Fehling solution और Tollens reagent, और Tollens reagent is referred to as non reducing sugar. जैसे कि हमारा एक इसके अंदर एग्जाम्पल मैंने बोला सुक्रोज का, इसके अंदर मोस्टली सभी मोनोसेकेराइड्स आ जाएंगे। ठीक है, अ, और नॉन रिड्यूसिंग के अंदर जो हमारी कैटेगरी फॉल करती है that comes out to be sucrose की। क्लियर हुई सभी को? ठीक है, नॉन रिड्यूसिंग में हमारा डायसेकेराइड आता है जो कि है सुक्रोज। अब बारी आती है हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक की, carbohydrates के अंदर, जो कि हमने मोनोसेकेराइड के अंदर पढ़ा ग्लूकोज, उसके बारे में। तो I hope आप इसको लिख लोगे सबसे पहले।
तो इसको रीड कर लेते हैं एक बारी। मोनोसेकेराइड्स के बारे में उन्होंने हमें कुछ बताया, तो let us see. Monosaccharides are further classified on the basis of the number of carbon atoms and the functional group present in them. ठीक है, आगे देखिएगा, if a monosaccharide contains a aldehyde group, अगर कोई मोनोसेकेराइड एक एल्डिहाइड ग्रुप कंटेन करता है उसे एल्डोज कहा जाता है, इस चीज का ध्यान देना है। अगर वो एक कीटो ग्रुप कंटेन करता है उसे कीटोज कहते हैं। What is an aldehyde group? Aldehyde group क्या होता है? C double bond O H, और यहाँ पर आपका कोई ग्रुप लगा हुआ तो ये एल्डिहाइड ग्रुप होता है। What is a keto group? Keto group है सी डबल बॉन्ड ओ, दोनों तरफ क्या है, कोई ना कोई आपका कार्बन का यानी कि एल्काइल ग्रुप लगा होगा, है ना। तो अगर आपका फंक्शनल ग्रुप एल्डिहाइड लगा हुआ है तो आप उसे एल्डोज कहोगे, अगर कीटो ग्रुप लगा है तो आप उसे कीटोज की कैटेगरी में फॉल करवाओगे। क्या सभी को इतना क्लियर है अबाउट मोनोसेकेराइड्स? चलो अब हम स्टडी करने जा रहे हैं अबाउट, अ, सबसे पहला ग्लूकोज। ग्लूकोज की अगर मैं बात करती हूँ तो ग्लूकोज आपको free as well as combined form दोनों में पाया जाता है, ठीक है। ये स्वीट फ्रूट्स में भी देखने को मिलेगा, हनी में भी देखने को मिलेगा। सो ये बेसिक चीजें जो आप लिखना चाहते हो तो लिख सकते हो। They are found, they are found in free और कंबाइंड फॉर्म। अच्छा, अब सबसे पहले ना हम बात करते हैं इसकी मेथड्स ऑफ प्रिपरेशन की। ग्लूकोज को हम कैसे प्रिपेयर कर सकते हैं। तो now comes the methods of preparation of glucose. अच्छा, ग्लूकोज को प्रिपेयर करने का सबसे पहला मेथड तो अभी आप सब कर चुके हैं, फ्रॉम सुक्रोज। हम सुक्रोज से ग्लूकोज को प्रिपेयर कर सकते हैं। ये मेथड हमने अभी ध्यान से अच्छे से देख लिया है। कैसे कर सकते हैं? What is sucrose? It is C twelve H twenty two O eleven. ये क्या होता है? ये सुक्रोज होता है। सुक्रोज की, जो कि एक तरह का डाइसेकेराइड है, इसकी जब आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो, जब आप इसकी हाइड्रोलाइसिस करवाओगे तो you shall obtain C six H twelve O six, जो कि क्या है, ग्लूकोज है, जिसका मेथड ऑफ प्रिपरेशन हम स्टडी कर रहे हैं। और साथ ही साथ C six H twelve O six fructose भी यहाँ से प्रोड्यूस होगा। अब जैसे कि हमने बोला, जो एल्डिहाइड ग्रुप अपने अंदर कंटेन करता है उसे एल्डोज कहते हैं, जो कीटोनिक ग्रुप कंटेन करता है उसे कीटोज कहते हैं, ठीक है। तो क्लियर हुआ सभी को। सबसे पहला मेथड ऑफ प्रिपरेशन तो हम बार-बार स्टडी कर रहे हैं, तो आप सबको याद ही हो गया होगा। सुक्रोज के हाइड्रोलिसिस करवाओगे तो ग्लूकोज और फ्रक्टोज प्रोड्यूस होगा। सुक्रोज का formula C twelve H twenty two O eleven और ग्लूकोज और फ्रक्टोज का तो आपको पता ही है। क्लियर हुआ? चलो अब नेक्स्ट मेथड ऑफ प्रिपरेशन इसी के अंदर जो हम स्टडी करते हैं दैट इज फ्रॉम स्टार्च। क्या है? स्टार्च। अच्छा, अभी आप लोग पढ़ के हटे हो, मुझे बताना स्टार्च कौन सा, अ, हमारा कार्बोहाइड्रेट है? Is it a monosaccharide, it is a, uh, you know oligosaccharide, और I would say sorry, is it a monosaccharide, is it a oligosaccharide, और I would say it is a polysaccharide. किस कैटेगरी में फॉल किया था? अभी स्टार्च पढ़ा है, तो starch is a type of polysaccharide. अभी देखो अगर याद नहीं है तो अभी बताया था आपको यहाँ पर।
यहाँ पर देखो लिखा है ये रहा, पॉलीसेकेराइड्स के अंदर स्टार्च मतलब which contains a large number, large number of monosaccharide units इसके अंदर होते हैं, that is the starch basically, it is the polysaccharide. अच्छा, अगर आपने बहुत अच्छी मात्रा में ग्लूकोज को प्रोड्यूस करवाना है ना, तो you should go for the method of preparation from starch. Starch से करवाओ, क्योंकि स्टार्च आप कमर्शियली ग्लूकोज को ऑब्टेन कर सकते हो। स्टार्च की हाइड्रोलिसिस करवाते हो और इसकी हाइड्रोलिसिस आप डाइल्यूट H two S O four में करवाते हो, मतलब वहां पर आपके पास एच पॉजिटिव आयन मिल जाता है तो उसकी प्रेजेंस में इसकी हाइड्रोलिसिस होती है। अब स्टार्च का मैम क्या फॉर्मूला है, तो it is C six H ten O five. क्या है? C six H ten O five. इसके एन मॉलिक्यूल्स हैं। कितने मॉलिक्यूल्स हैं? एन मॉलिक्यूल्स हैं, मतलब अनगिनत मॉलिक्यूल्स है। बोला तो सर ये पॉलीसेकेराइड है, है ना, इस वजह से। ये किसका स्ट्रक्चर है? ये स्टार्च का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला की बात की गई। अच्छा, मैंने क्या बोला, इसकी आपने हाइड्रोलिसिस करवानी है, dilute H two S O four की प्रेजेंस में आप करवाते हो, वहां से आपको एच पॉजिटिव आयन मिल जाता है। यहाँ दो चीजों का आपने ध्यान देना है। सबसे पहले पहली बात टेम्परेचर, 393, अ, केल्विन टेम्परेचर पर ये जो है आपकी रिएक्शन परफॉर्म की जाती है। दूसरा आता है प्रेशर, जो कि 2 से लेकर 3 एटीएम का प्रेशर आप अप्लाई करते हो, ठीक है। तो इन दो चीजों का आप ध्यान देंगे। आप ध्यान दीजिएगा, जब आप स्टार्च की हाइड्रोलिसिस करवाते हो, मतलब कमर्शियली आप जब ग्लूकोज की प्रोडक्शन करवाते हो, तो स्टार्च से कंप्लीटली ग्लूकोज मिलता है। अब सुक्रोज से आपको ग्लूकोज और फ्रक्टोज दोनों मिल रहा था, बट स्टार्च के हाइड्रोलिसिस आप करवा रहे हो, बॉईल कर रहे हो उसको डाइल्यूट एच टू एस ओ four के साथ, और इतना टेम्परेचर प्रेशर जब प्रोवाइड कर रहे हो तो कंप्लीट आपको क्या मिलेगा, ग्लूकोज मिलेगा। अब जैसे कि हम यहाँ पर dilute H two S O four की बात कर रहे हैं, तो यहाँ पर हमने एन मॉलिक्यूल्स ऑफ स्टार्च हम यहाँ देख रहे हैं, अभी पार्टिसिपेट कर रहे हैं, तो एन मॉलिक्यूल्स ऑफ ग्लूकोज ही मिलेंगे। C six H twelve O six जो है, जितने यहाँ पर एन की वैल्यू होगी उतने ही ग्लूकोज यहाँ पर आपको क्या मिलेंगे, प्रोड्यूस होते हुए मिलेंगे। क्या सभी को क्लियर हुआ? इसको सबसे पहले नोट कर लो, ये आपका है methods of preparation of glucose, इसको पहले लिख लीजिए सो that हम नेक्स्ट पे मूव करते हैं। चलिए अब स्ट्रक्चर की बात की जाती है ग्लूकोज की। ग्लूकोज के बारे में हमने ऊपर से तो जान लिया, what is now the structure of glucose. Glucose की बात की जाए तो अभी मैंने बोला जहां पर हम कहते हैं एल्डिहाइड ग्रुप है उसे एल्डोज कहा जाता है, जहां पर कीटो ग्रुप है उसे कीटोज कहा जाता है। ग्लूकोज में हमने स्टार्टिंग में बोल दिया था पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, तो यहाँ पर एल्डोज है। अब ये किस तरह का एल्डोज है? ग्लूकोज में हमारा क्या फॉर्मूला होता है, C six H twelve O six, कितने कार्बन है, छह कार्बन है। तो ये क्या है, ये एल्डोहेक्सोज है। इसका नाम क्या होगा, glucose is called, glucose is called aldohexose. इसका मतलब क्या है, देखो कार्बन छह है, you know that. Aldo का, एल्डोज का मतलब क्या है, एल्डोज का मतलब एल्डिहाइड ग्रुप वहां प्रेजेंट है। इसके अलावा इसको डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। It is also called, also called Also called dextrose, इसे डेक्सट्रोज भी कहा जाता है। अब डेक्सट्रोज बुलाने का क्या कारण है मैम, इसे डेक्सट्रोज क्यों कहते हैं? एल्डोज तो हमें समझ आ गया, डेक्सट्रोज इसीलिए कहते हैं। आप अपने optically active compound, optically activity study करी थी हमने, वहां पर क्या बोला था, जब प्लेन पोलराइज्ड लाइट को वो, अ, किस डायरेक्शन में शिफ्ट करता है, either in the right direction और ऑन the left direction, या इन शॉर्ट ये मैं कहूँ उसको क्लॉकवाइज रोटेट कर देता है, एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर देता है। तो if it rotates the plane polarised light into clockwise direction तो उसको डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहते हैं। अगर वो उसे एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है पीपीएल को, तो उसे हम क्या बोलेंगे, उसे लेवियो रोटेटरी कह देंगे। तो यहाँ पर इसको डेक्सट्रोज क्यों कहा गया है, क्योंकि ये प्लेन पोलराइज्ड लाइट को क्या करता है, क्लॉकवाइज डायरेक्शन के अंदर रोटेट कर देता है, जिसके कारण इसे डेक्सट्रोज कहा गया है, क्योंकि ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहलाता है। और डेक्स्ट्रो रोटेटरी को स्टूडेंट्स हम पॉजिटिव सिंबल से डिनोट करते हैं, लेवियो रोटेटरी को यानी कि जब एंटी क्लॉकवाइज में डायरेक्शन में रोटेट हो रहा है उसे नेगेटिव साइन से डिनोट किया जाता है। अदर देन दिस हम ये भी कहते हैं भी ग्लूकोज एक तरह का क्या है, ये मोनोमर है। अभी हमने यहाँ पर क्या देखा, देखो ये स्टार्च का क्या है, बेसिकली ये स्टार्च का मोनोमर है। क्या है, मोनोमर है ऑफ द नेचुरली। यहाँ पर जो हम, अ, प्रोडक्शन देख रहे हैं इस स्टार्च से, इसका मोनोमर भी कहलाता है। तो इस तरह से हम ग्लूकोज को बोल सकते हैं। अब मॉलिक्यूलर फॉर्मूला क्या है, C six H twelve O six. अच्छा, इसका मॉलिक्यूलर मास क्या है, यू ऑल आर अवेयर, इसका मॉलिक्यूलर मास कितना होता है, 180 होता है, ठीक है। अब बारी आती है स्ट्रक्चर पे। अब स्ट्रक्चर सीधा तो ऐसे तो नहीं बन जाएगा, कुछ ना कुछ एक्सपेरिमेंट्स किए गए हैं जिसके बेसिस पे स्ट्रक्चर को डिफाइन किया गया। तो आइए देखते हैं क्या क्या एक्सपेरिमेंट्स है, वन बाय वन हम सभी एक्सपेरिमेंट को ध्यान से समझेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको समझाती हूँ इसका स्ट्रक्चर आपने कैसे लिखना है। हमने बोला ये पॉलीहाइड्रोक्सी एल्डिहाइड है, मतलब यहाँ पर क्या है, एल्डिहाइड है, मतलब सी एच ओ ग्रुप है। इतना तो समझ गए, C H O group is our aldehyde group. ऐसे देखो सी एच ओ लिख लो या फिर आप इसको ऐसे लिख दो C double bond O H, बात तो एक ही है ना, बात तो एक ही है, है ना। तो मैंने क्या लिखा, डायरेक्ट सी एच ओ लिखा। अब ध्यान से देखना, यहाँ आएगा C H O H four. मैंने क्या बोला था, पॉलीहाइड्रोक्सी, एक से ज्यादा हाइड्रोक्सी ग्रुप होंगे। तो यहाँ पर चार मैंने ये लगा दिया। अब देखो हमने कार्बन कितने करने हैं, सिक्स करने हैं। इसके अलावा हमें क्या देखने को मिलेगा, यहाँ हमें देखने को मिलेगा सी एच टू ओ एच। तो ये क्या है, ये है ग्लूकोज का बेसिक सा स्ट्रक्चर, जिसके बेसिस पे हम एक फाइनल स्ट्रक्चर ऑब्टेन करेंगे। क्या होगा, इसका एक्सपेरिमेंट करवाएंगे और हम प्रूव करेंगे भी यहाँ पर इसका जो इसको, अ, एल्डो हेक्सोज कैसे कहा गया, इसको डेक्सट्रोज कैसे कहा गया। ध्यान से समझना, मैंने यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप लगाया, पॉलीहाइड्रोक्सी था, यहाँ पर इसके फोर मॉलिक्यूल्स और हमारे पास ये एक कार्बन, चार कार्बन, पांच, पांच और छह, छह कार्बन, सिक्स कार्बन, सी सिक्स हो गया ना। अब ध्यान से समझना, जैसे कि आपको मैंने क्या बोला, ये हमारा पॉलीहाइड्रोक्सी ग्रुप होता है, ये एल्डो हेक्सोज होता है, ये डेक्सट्रोज होता है। जब हम इसकी हीट करवाते हैं, पहला एक्सपेरिमेंट, जब हम इसकी हीट करवाते हैं in the presence of H I, hydrogen iodide की प्रेजेंस में जब इसकी रिएक्शन करवाई जाएगी ना, तो आपको यहाँ से एन हेक्सेन की प्रोडक्शन देखने को मिलेगी। क्या देखने को मिलेगा, यहाँ से आपको एन हेक्सेन मिल जाएगा, यानी कि आपको क्या मिलेगा, C H three, C H two, C H two, C H two, C H two, C H three obtain हो जाएगा।
यानी कि यानी कि देखो ये आपका सबसे पहला एक्सपेरिमेंट हो गया, ठीक है। तो यहाँ से क्या हुआ, आपने ग्लूकोज को जब हीट किया एच आई के प्रेजेंस में तो आपको ये देखने को मिलता है, ठीक है। तो चलो आगे चलते हैं। अब नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट में क्या होता है देखना ध्यान से। या आप NCERT खोलेंगे तो लाइन टू लाइन आपको इसके बारे में एक्स्ट्रा इन डिटेल भी लिखा होगा। अब अगर मैं एल्डिहाइड ग्रुप को थोड़ा सा ओपन अप करके लिख देती हूँ, ठीक है, एल्डिहाइड ग्रुप को अगर मैं ओपन अप करके लिखती हूँ तो मेरा क्या आता है, देखो C double bond O H है, है ना। अब मैं इसको अगर ऐसे लिखूं, यहाँ पर ये सी, हम दूसरा कलर ले लेते हैं ना, थोड़ा अच्छे से हो जाएगा। देखो ये सी है, यहाँ डबल बॉन्ड ओ है, इधर एच, ये मेरा क्या है, एल्डिहाइड ग्रुप है। ये क्या था, एल्डिहाइड ग्रुप था। अब मैं इसको एज इट इज लिख देती हूँ सी एच ओ एच फोर, ठीक है। इसके बाद ध्यान से देखना, यहाँ पर ये एज इट इज लिख दिया, सी एच टू एच लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं मैम, क्यों नहीं लिख सकते। ये क्या है, ये भी तो ग्लूकोज ही है। अब क्या होगा, अब इस रिएक्शन को अगर आप ध्यान से समझेंगे तो अब जो हम रिएक्शन यहाँ पर करवाने वाले हैं ना, ये हम हाइड्रोक्सी अमाइन की प्रेजेंस में करवाने वाले हैं, मतलब NH2OH की प्रेजेंस में रिएक्शन होगी। जब ये रिएक्शन NH2OH की प्रेजेंस में होगी, यानी कि हाइड्रोक्सिल अमाइन की प्रेजेंस में होगी, तो हमें ये, ये स्टेट करता है भी ग्लूकोज के अंदर एक कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है। ये रिएक्शन आपको ये बताने में हेल्प करती है अभी यहाँ पर एक कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है। क्यों? क्योंकि यहाँ पर क्या होने वाला है, बहुत ही सिंपल सी चीज है, देखना। हमने यहाँ पर क्या लिया, हमने NH2OH लिखा। मैं NH2OH को ऐसे लिख सकती हूँ, लिख सकती हूँ ना। अब मैं यहाँ से ये वाटर मॉलिक्यूल निकाल सकती हूँ, बिल्कुल निकाल सकती हूँ। मतलब मैंने यहाँ क्या किया, यहाँ से मैंने वाटर मॉलिक्यूल एलिमिनेट किया, तो देखना मुझे यहाँ क्या देखने को मिल रहा है, मुझे क्या कंपाउंड मिलेगा। ये C H as it is है, ये double bond as it is है, नाइट्रोजन आ गया, नाइट्रोजन पर O H as it is है। अब ये कार्बन के यहाँ पर C H O H four as it is है और यहाँ पर हमारे पास C H two O H as it is है। ये हमें क्या यहाँ से देखने को मिला, ये ऑक्साइम देखने को मिला। और जब ऑक्साइम की प्रोडक्शन हुई तो यहाँ से ये चीज क्लियर हुई, यहाँ से ये ऑब्जर्वेशन निकाली गई भी glucose contains, glucose contains carbonyl group. Glucose में क्या प्रेजेंट है, कोई ना कोई कार्बोनिल ग्रुप जरूर प्रेजेंट है, जिससे ये कंफर्मेशन हो गई, जिससे एक्सपेरिमेंटल से ये क्या हुई, हमें कंफर्मेशन हो गई भी भाई इसके अंदर तुम्हें कोई कार्बोनिल ग्रुप देखने को मिलता है, तभी ऑक्साइम की प्रोडक्शन हो रही है। तो ये पहला एक्सपेरिमेंट था, ठीक है। ये दूसरा एक्सपेरिमेंट था, दूसरे एक्सपेरिमेंट से क्लियर हो गया भी भाई उसके अंदर कोई कार्बोनिल ग्रुप जरूर प्रेजेंट है। ऐसे ही अब हमने क्या किया, ग्लूकोज की रिएक्शन ना एच सी एन से करवाई। तो देखो अब क्या होगा, इसको लिख लो पहले, साथ साथ NCERT ओपन कर लोगे तो बहुत ईजी हो जाएगा, है ना। चलो आगे करें, चलिए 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 नेक्स्ट देखते हैं। <clears throat> वन सेकेंड।
चलो तो यहाँ पर अब हम क्या कर रहे हैं, नेक्स्ट एक्सपेरिमेंट देखने वाले हैं। नेक्स्ट में भी हम क्या करेंगे, फिर से ग्लूकोज को लिखेंगे, C double bond O H, ये हमारा एल्डिहाइड ग्रुप, फिर सी एच ओ एच ये फोर था, और लास्ट में हमारे पास क्या था, C H two O H, ये क्या है, ग्लूकोज है। अब हम ग्लूकोज की रिएक्शन किसके साथ करवा रहे हैं, we are doing its reaction with H C N. किसके साथ, एच सी एन के साथ, ठीक है। अब एच सी एन में आपको पता है साइनाइड ग्रुप है, सी एन ग्रुप है, तो साइनाइड ग्रुप पे और कार्ब अगर हाइड्रोजन से कंपेयर करते हैं तो इस पे पार्शियल नेगेटिव चार्ज आएगा, इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। अब मुझे वहां पर बताओ, कार्बन डबल बॉन्ड ऑक्सीजन तुम्हारे पास है, कार्बन और ऑक्सीजन में से ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव कौन है? इलेक्ट्रोनेगेटिव क्या होता है? The tendency to attract shared pair of electron towards itself, अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन खींचने की क्षमता को इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कहते हैं। और ऑक्सीजन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कार्बन के रिस्पेक्ट में ज्यादा होती है, मतलब ऑक्सीजन अपने प्रति इलेक्ट्रॉन्स को थोड़ा सा ज्यादा खींचेगा इन कंपैरिजन टू कार्बन। तो भाई अगर ये ज्यादा खींचेगा तो मैम इस पे पार्शियल नेगेटिव आएगा, इस पे पार्शियल पॉजिटिव आएगा। अच्छा, मतलब अगर मैं इस, जो हमारे पास यहाँ इलेक्ट्रॉन्स है, एक बार रुको, पहले आपने चार्जेस लगा दिए, अब आपको पता है अगर मैं इस इलेक्ट्रॉन की यहाँ पर ब्रेकेज करवाती हूँ, देखो क्या होगा, ये पॉजिटिव चार्ज ऑब्वियसली इस नेगेटिव की तरफ जाएगा और ये नेगेटिव इस पॉजिटिव की तरफ जाएगा, तो कार्बन पांच बॉन्ड तो नहीं बनाएगा, तो ये बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन पर ब्रेक हो जाएंगे। जब भी बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन्स ऑक्सीजन पर ब्रेक हुए, ऑक्सीजन पर नेगेटिव चार्ज है तो पॉजिटिव एन स्पीशीज उससे जुड़ गई और कार्बन पर ये नेगेटिव स्पीशीज जुड़ गई। सिंपल है, पॉजिटिव पे नेगेटिव नेगेटिव जोड़ दो, नेगेटिव पे पॉजिटिव जोड़ दो, और आपको पता है पांच बॉन्ड नहीं बनेंगे तो एक डबल बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा। कहानी बहुत सिंपल थी। क्या बनेगा देखो ध्यान से, कार्बन पे क्या लग गया, अब ये सी एच को तो आपने ऐसे लिख दिया। अब देखो आपको यहाँ से क्या देखने को मिला है, ऑक्सीजन पर आकर के जुड़ गया हाइड्रोजन और कार्बन पे क्या जुड़ गया आकर के सी एन। अब बाकी की कहानी as it is, C H O H four और नीचे क्या लिखा है, C H two O H लिखा है। क्या सभी को ये देखने को मिल रहा है? क्लियर है? ये क्या कहलाता है, अब यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर जब हमारा एच सी एन के साथ ये हमने करवाया तो यहाँ पर ये भी हमें ये कंफर्म करता है अभी ये कार्बोनिल ग्रुप इसके अंदर प्रेजेंट है। क्या क्लियर हुआ? ये भी हमें क्या कंफर्म करता है, दैट it contains, ये भी हमें क्या कंफर्म करता है, इट कंटेन्स कार्बोनिल ग्रुप. इसके अंदर आपको कार्बोनिल ग्रुप जो है वो देखने को मिलेगा। चलो पहले इसको लिख लो, इस एक्सपेरिमेंट को भी लिख लो, इस एक्सपेरिमेंट को भी लिख लीजिए फटाफट से। अच्छा, अब एक और एक्सपेरिमेंट करवाया गया, that was with bromine water. Bromine water के साथ जब आप एक्सपेरिमेंट करवाते हो ग्लूकोज की, तो ग्लूकोज का स्ट्रक्चर फिर से लिख लेते हैं। This is our aldehyde, फिर क्या है सी एच ओ एच का फोर और फिर लास्ट में क्या है सी एच टू ओ एच। ये क्या है, ये ग्लूकोज है मैम। अभी हमने बोला अगर हम इसकी रिएक्शन किसके साथ करवाते हैं, ब्रोमीन वाटर के साथ। किसके साथ रिएक्शन करवा रहे हैं ग्लूकोज की, अब हम ब्रोमीन वाटर के साथ करवा रहे हैं। तो ब्रोमीन वाटर एक माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करता है। ये किसकी तरह काम करेगा मैम, ये mild oxidising, mild oxidising agent की तरह आपका काम करेगा। अच्छा मैम ठीक है, अगर मैम ये माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट की तरह काम करेगा तो ये इस एल्डिहाइड ग्रुप को किसमें ऑक्सीडाइज कर देगा, COH group में ऑक्सीडाइज कर देगा। अच्छा मतलब मैम यहाँ से ये एल्डिहाइड ग्रुप हट करके क्या आ जाएगा, कार्बोक्सिलिक ग्रुप आ जाएगा। बाकी की कहानी सेम हो जाएगी, बाकी की कहानी सेम हो जाएगी। क्या हुआ, हमने माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट लिया तो यहाँ से हमें क्या देखने को मिला, जो सी एच ओ है वो किससे रिप्लेस हो गया, वो C double bond O H, उसकी जगह कार्बोक्सिलिक ग्रुप हमारा आ गया। तो ये क्या हुआ, ग्लूकोनिक एसिड की प्रोडक्शन हो गई। क्या हुई, ग्लूकोनिक एसिड की प्रोडक्शन। तो जिससे यह साबित हो गया अभी यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट था। अब यहाँ तक अभी तक तो ये पता चल रहा था अभी कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है। यहाँ से जब उसने ऑक्सीडेशन कर दी, यहाँ से बेसिकली माइल्ड ऑक्सीडाइज, सॉरी यहाँ से एक बार माइल्ड ऑक्सीडाइजिंग एजेंट आ गया तो हमने क्या देखा, अभी एल्डिहाइड ग्रुप जो है वो ऑक्सीडाइज होकर के C double bond O H में कन्वर्ट हो गया। क्लियर हुआ सभी को? इतना क्लियर है? इसको पहले लिख लो फटाफट से ताकि हम आगे चलें। तो ये कुछ एक्सपेरिमेंटल डाटा है जो कि आपको पता होना चाहिए, ठीक है, सीधी सी बात है। चलिए अब इसके बाद ना जो लास्ट हमारा एक्सपेरिमेंट आता है that is also again with glucose. Glucose क्या करता है, वो ना आपका एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन शो करेगा। और आपको देखना जब हम फिर से ग्लूकोज को लिख देते हैं C H O C H O H four and we have C H two O H, ये क्या है, ये ग्लूकोज है मैम। अच्छा अब ग्लूकोज की तुम एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाने वाले हो तो यहाँ से देखना तुम्हें क्या ऑब्टेन होगा। बहुत सिंपल सी चीज है, जब तुम इसके एसिटिक एनहाइड्राइड के साथ रिएक्शन करवाते हो तो आप क्या देखते हो, यहाँ पर ये सी एच ओ तो एज इट इज है, इसके बाद आपका जो ये इंटरनल वाला सी एच ओ एच ग्रुप है, यहाँ पर भी आपका एनहाइड्राइड वाला जो ग्रुप आ जाता है C double bond O C H three, ये आपका यहाँ से ऑब्टेन हो जाएगा। इसके फोर मॉलिक्यूल्स हैं क्योंकि यहाँ पे फोर मॉलिक्यूल्स लिए गए थे। सिमिलरली आपको यहाँ पर भी क्या देखने को मिलता है, ये जो है सी एच टू की वैलेंसी मेंटेन करके रखना। अब ये वाला ग्रुप फिर से आ जाएगा O C double bond O O C H three, ये आ जाएगा। यहाँ से वो हमें क्या साबित करना चाहता है, यहाँ से ये कीटो एसिटेट की फॉर्मेशन हुई है। किसकी, कीटो एसिटेट, सॉरी यहाँ से ये पेंट एसिटेट की फॉर्मेशन हुई है। Very very sorry, keto group नहीं है यहाँ पर, एल्डिहाइड ग्रुप है, हम ग्लूकोज की बात कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखना क्या हो रहा है, यहाँ पर पेंट देखने को मिल रहा है। पेंट मतलब क्या हुआ, पांच, पांच क्या पांच, यहाँ पर पांच ओ एच ग्रुप प्रेजेंट है। वो आपको ये सिद्ध करने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि अगर आप इन दोनों को कंपेयर करके ध्यान से ऑब्जर्व करोगे तो आप क्या चीज नोट करते हो भी, यहाँ पर ये C H O C H O तो एज इट इज है, लेकिन यहाँ पर इस ओ एच को आपने किससे रिप्लेस कर दिया, आपने इससे रिप्लेस कर दिया। यहाँ पर इस ओ एच को आपने किससे रिप्लेस कर दिया, इससे रिप्लेस कर दिया। अगर आप ध्यान दें तो यहाँ पर हमने चार ओ एच को इससे रिप्लेस किया, चार लगे हुए ना मॉलिक्यूल्स। सिमिलरली यहाँ पर एक OH को रिप्लेस किया, कितने OH को रिप्लेस किया, पांच OH को रिप्लेस किया। तो इसलिए मैंने बोला पेंट एसिटेट, जो कि मेरी गलती से मुझसे कीटो वर्ड निकल गया था, दैट इज पेंट एसिटेट। तो यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप है, ग्लूकोज की बात हो रही है, ठीक है।
इसलिए कीटो शब्द का इस्तेमाल नहीं होगा, हम फ्रक्टोज के अंदर कीटो शब्द का इस्तेमाल करेंगे, वहां आपको क्लियर होगा क्योंकि वहां पर कीटोनिक ग्रुप है। अब वापस यहाँ पर आते हैं, मैंने इस एक्सपेरिमेंट से आपको क्या सिद्ध हुआ, इस एक्सपेरिमेंट से ये सिद्ध हुआ भी यहाँ पर पांच OH ग्रुप प्रेजेंट थे जिनको आपने रिप्लेस कर दिया। मतलब अभी तक आपने जितनी कंक्लूजन करी उन कंक्लूजन में से सबसे पहली कंक्लूजन जो कुछ इनिशियल एक्सपेरिमेंट्स ने बताया, इन इनिशियल एक्सपेरिमेंट्स ने आपको ये सिद्ध किया भी यहाँ पर कोई ना कोई कार्बोनिल ग्रुप प्रेजेंट है, ठीक है। उसके बाद उसने आपको ये सिद्ध किया यहाँ पर ब्रोमीन वाटर के साथ जब आपने रिएक्शन करवाई तो आपको ये सिद्ध हुआ भी यहाँ पर एल्डिहाइड ग्रुप प्रेजेंट है, तभी यहाँ पर ये COH ग्रुप आया। उसके बाद लास्ट एक्सपेरिमेंट में ये सिद्ध हुआ भी जो आपका ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है उसके अंदर OH ग्रुप्स भी, भी क्या है प्रेजेंट, और कितने प्रेजेंट है, पांच प्रेजेंट है। क्या सभी को इतना क्लियर हुआ? इजी चीज थी, हो जाएगी ये चीज समझ आ जाएगी। अच्छा, अब हम करने लगे हैं the major structure of glucose. अब हम किस पे प्रोसीड करने लगे, अब हम ग्लूकोज के स्ट्रक्चर पे प्रोसीड करने लगे हैं। अच्छा, आप इसकी एक और एक्सपेरिमेंटल रिएक्शन करवा सकते हो डाइल्यूट HNO3 के साथ, जो कि आपको ये सिद्ध करती है भी जितने भी अल्कोहलिक ग्रुप है ना वो सभी प्राइमरी अल्कोहलिक ग्रुप है, ठीक है। मतलब प्राइमरी OH जो अल्कोहलिक ग्रुप है वो प्राइमरी कार्बन के साथ जुड़ा हुआ है, इन शॉर्ट कहने का ये तात्पर्य है। अब हम स्टार्ट करते हैं, अब हम लिखते हैं इसका फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला ग्लूकोज का। अब ग्लूकोज का स्ट्रक्चर हम ध्यान से बनाकर देखेंगे भी एक्चुअल में स्ट्रक्चर कैसा होता है, ठीक है। So let us draw the structure of glucose. और ग्लूकोज का हम कौन सा स्ट्रक्चर यहाँ ड्रॉ कर रहे हैं, फिशर स्ट्रक्चर, फिशर स्ट्रक्चर या फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला भी आप कह सकते हो। तो आप देखना ध्यान से, जब हम फिशर प्रोजेक्शन ग्लूकोज का कर रहे हैं तो I want अभी आप साथ साथ ड्रॉ करें तो अच्छे से आपको भी क्लियर होगा। अब जैसे कि हमने बोला यहाँ पर सबसे पहले हमने एल्डिहाइड ग्रुप लगाया था ना, तो यहाँ पर हम CHO ग्रुप लगा देंगे। अब ध्यान से देखना, फिशर में आपने अब आपको पता है छह कार्बन है, एक कार्बन आप लगा चुके हो। अब देखना ये आपका दूसरा कार्बन है, तीसरा कार्बन है, चौथा कार्बन है, पांचवा कार्बन है, और लास्ट में you know क्या लगा हुआ है, CH2OH लगा हुआ है। ये कौन सा सिक्स्थ कार्बन है। क्या सभी को क्लियर हुआ? वन टू थ्री फोर फाइव और सिक्स, ये जो पॉइंट है, ये जो स्पॉट है, ये कार्बन एटम को डिनोट कर रहा है, ये कार्बन है, ये कार्बन है, ये कार्बन है। क्या सभी को क्लियर हुआ? हाँ जी, इतना क्लियर हुआ, इतना क्लियर हुआ, फटाफट बताओ। अब देखो हमने ये जो मैंने चार कार्बन एटम्स हैं ये अभी मैंने ऐसे ब्रैकेट में लिखे थे, देखो वही तो है। अब इस पे H और OH ग्रुप लगा हुआ है, तो कहां पर क्या लगा हुआ है, आइए वो लिखते हैं, सॉरी आइए वो लिखते हैं, ध्यान से देखना। यहां पर क्या आएगा, H आएगा, इधर आएगा OH, इधर आएगा OH, यहां आएगा H, यहां आएगा H, H और यहां आ जाएगा OH, OH। तो ये आपका किसका स्ट्रक्चर होता है, ये आपका स्ट्रक्चर होता है ग्लूकोज का। किसका स्ट्रक्चर है, ग्लूकोज का स्ट्रक्चर है। पहले इसको लिख लो, अच्छे से लिख लो, ग्लूकोज का हमारा ये फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला है ग्लूकोज का। अच्छा यहाँ ना आप छोटी छोटी चीजों का हमें ध्यान देना होता है। क्या छोटी छोटी चीजों का ध्यान देना होता है? इसका नाम क्या है सबसे पहले, क्या इसका नाम ग्लूकोज है? ये तो हमें पता है, लेकिन इसको कैसे लिखते हो आप इस चीज को ध्यान देना। पहले आएगा डी, फिर आएगा ब्रैकेट में पॉजिटिव, और फिर हमारे पास क्या आएगा? ग्लूकोज। ये इसका नाम है। अब ये क्या क्या है मैम ये भी समझा दो। देखो मैंने अभी आपको बोला था जब ऑप्टिकली एक्टिव के लिए बोला भी इसको डेक्सट्रोज कहते हैं, मतलब ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, मतलब ये क्लॉकवाइज रोटेट करेगा। तो ये पॉजिटिव साइन आपको ये बताता है भी ये डेक्सट्रोज है, मतलब ये क्या है, ये डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, ठीक है। इसके बाद ये ma'am D, ma'am dextrorotatory तो स्मॉल डी होता है ना, तो ये कैपिटल डी भी वही है? नहीं, ये कैपिटल डी वो नहीं है। ये कैपिटल डी क्या बताता है, ध्यान से सुनना इस चीज को भी ना, ये तो छोटी छोटी चीजें होती है जो आपको नहीं पता होता। लास्ट आपका जो कायरल कार्बन है, लास्ट देखो कायरल कार्बन क्या है जिसपे चारों अलग ग्रुप है, ये हमारा क्या है, ये लास्ट कायरल कार्बन, ये कायरल नहीं है, क्यों? क्योंकि इस पे दो सेम ग्रुप एच ग्रुप लगे हुए हैं, तो लास्ट कायरल कार्बन ये है ना, लास्ट कायरल कार्बन पर अगर आपका OH ग्रुप राइट हैंड साइड पर है, किस साइड पर है, राइट हैंड साइड, देखो ये राइट हैंड साइड है, ये लेफ्ट हैंड साइड है, अगर लास्ट कायरल कार्बन पर OH ग्रुप राइट हैंड साइड है तो आप कैपिटल डी की यूजेज करते हो, तो वहां पर आप कैपिटल डी लिखते हो, ध्यान देना इस चीज का, क्या लिखते हो उस टाइम पर, कैपिटल डी लिखते हो। अगर आपका लास्ट कायरल कार्बन पर OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड पर होता तो आप कैपिटल डी वहां पर नहीं लिखते। क्या सभी को क्लियर हुआ? कर लेंगे, ठीक है, ये हो जाएगा। ये क्या है, डी पॉजिटिव ग्लूकोज, जिसमें डी ये बता रहा है भी OH ग्रुप लास्ट कायरल कार्बन पर राइट हैंड साइड में पॉजिटिव बताता है भी ये डेक्स्ट्रोरोटेटरी है, ये डेक्सट्रोज है, ये क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा। और ग्लूकोज का स्ट्रक्चर तो आपको पता ही चल गया है। क्या सभी को क्लियर हुआ? फटाफट बताओ, कर लेंगे ना ये इसको। अच्छा अब ये कैसा स्ट्रक्चर है, देखो ये भाई इसका ओपन स्ट्रक्चर है, ये क्या है, इसका ओपन स्ट्रक्चर है, this is the open structure of glucose. तो मैम और भी क्या कोई स्ट्रक्चर होता है? हाँ जी, क्यों नहीं होता, बिल्कुल होता है। इसका होता है क्लोज्ड स्ट्रक्चर, इसका क्लोज स्ट्रक्चर भी बना सकते हैं। आइए, आपको पता है ग्लूकोज के जब हम ओपन स्ट्रक्चर की बात करते हैं तो बहुत सिंपल है, क्लोज की बात करते हैं तो ग्लूकोज दो फॉर्म्स में एग्जिस्ट करता है, एक होता है अल्फा फॉर्म, एक होता है बीटा फॉर्म। तो आइए उसको स्टडी करते हैं। अब पहले इसी स्ट्रक्चर को मैं ना इन बिटवीन दोबारा यहाँ ड्रॉ कर देती हूँ, ईजी हो जाएगा। देखो यहाँ क्या है, सी एच ओ, पहला कार्बन, दूसरा कार्बन, तीसरा, चौथा, पांचवा, और यहाँ आएगा C H two O H. अब यहाँ एच है, इधर ओ एच है, यहाँ ओ एच है, यहाँ एच है, यहाँ एच है, एच है, यहाँ ओ एच है, ओ एच है। क्या सभी को इसमें किसी को तो कोई डाउट नहीं है ना? अब ये तो बार बार बना लिया ना। अब ध्यान से देखना, इसका अब हम दो फॉर्म्स बनाएंगे, एक फॉर्म हम बनाएंगे अल्फा फॉर्म, एक फॉर्म हम बनाएंगे बीटा फॉर्म। ध्यान से सुनेंगे, अभी फ्रक्टोज का जब बनाएंगे ना तब तुमसे बनवाऊंगी, तो ध्यान से सुन लो, पहले बता रही हूं मैं। यहाँ क्या होने वाला है, यहाँ क्लोज्ड स्ट्रक्चर बनाएंगे। अब क्लोज स्ट्रक्चर कैसे, अल्फा फॉर्म और बीटा फॉर्म किस प्रकार से बनेंगे, इस चीज को ध्यान से देखना। अगर मैं अब इसको ओपन अप करके लिखूंगी, अब जब मैं क्लोज स्ट्रक्चर बना रही हूँ ना तो इसको ओपन करके लिखूंगी। इसको ओपन करके जब मैं लिखती हूँ तो ध्यान देना, यहाँ पर ना मेरे पास क्या है, यहाँ पर मुझे क्या गिवन है, यहाँ पर मुझे C H O group given है बेसिकली, लेकिन यहाँ पर क्लोज स्ट्रक्चर बन रहा है, तो ध्यान देना यहाँ अगर कार्बन पे मैं इधर ओ एच लगा दूं, इधर एच लगा दूं, अभी देखना ध्यान से, यहाँ पर अब मैं क्या करूंगी, यहाँ एक क्लोज रिंग लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, यहाँ ऑक्सीजन आएगा, ध्यान देना। आगे क्या होगा, आगे बाकी सेम चीज लिख दो, H O H O H H, next क्या है, एच ओ एच। अब इस, इस कार्बन का ध्यान देना, ये कार्बन डायरेक्टली इससे जोड़ दो, और यहाँ क्या है एच, और यहाँ क्या है सी एच टू ओ एच। तो ये हमारी फॉर्म कौन सी होती है, ये अल्फा फॉर्म होती है ग्लूकोज की, अल्फा फॉर्म होती है। जब आपका यहाँ पर ये देखो, अब मैंने क्या किया, इस कार्बन का एक बॉन्ड मैंने और ब्रेक कर दिया, ठीक है, और उसको मैंने ऑक्सीजन से अटैच कर दिया, किससे, लास्ट वाले हमारे कायरल कार्बन से। लास्ट वाले कायरल कार्बन का OH यहाँ पर था, तो इसको ड-, ओ, यहाँ O से हमने कनेक्ट कर दिया, क्लोज्ड रिंग लाइक स्ट्रक्चर बन गया। और यहाँ ध्यान देना, अगर ये OH ग्रुप राइट हैंड साइड पर है, अगर आपका जो C1 है, ये पहला कार्बन है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है, ये पांचवा है और ये छठा है, अगर पहले कार्बन पर OH ग्रुप C1 पोजीशन पर OH ग्रुप आपका राइट हैंड साइड पर आता है तो वो अल्फा फॉर्म होती है। क्या होती है वो, अल्फा फॉर्म होती है। और किसकी अल्फा फॉर्म है, ये डी की है, डी की पॉजिटिव ग्लूकोज, ये क्या है, अल्फा फॉर्म है ग्लूकोज की। अच्छा मैम, तो फिर बीटा फॉर्म क्या होगी अगर ये अल्फा फॉर्म है तो बीटा फॉर्म क्या होगी? बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है, पहले इसको लिख लेते हैं। देखो यहाँ पर फिर से अब इस, इस बार OH ग्रुप यहाँ लिख रही हूँ, इस साइड लिख रही हूँ, बाकी सब same, H O H, O H H, H H O H. अब यहाँ पे क्या होने वाला है, देखो यहाँ बनेगी क्लोज रिंग लाइक स्ट्रक्चर कुछ इस प्रकार से, यहाँ क्या आ जाएगा सी एच टू ओ एच। अब क्या हुआ, जो पहला कार्बन है, पहले कार्बन पर OH ग्रुप कहाँ आ गया, लेफ्ट हैंड साइड पर आ गया, तो ये क्या होगा, बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोज। अब स-, ध्यान देना, बीटा क्यों कहा गया, क्योंकि पहले कार्बन का OH ग्रुप लेफ्ट हैंड साइड पर आ गया है ना। अब डी यहाँ पर क्यों कहा गया, डी हमारा यहाँ पर इसलिए कहा गया क्योंकि हमारा जो लास्ट वाला कार्बन है उसका OH ग्रुप राइट हैंड साइड पर है। पॉजिटिव क्यों कहा गया, because it is what, it is dextrorotatory, और ग्लूकोज तो तुम्हें पता ही है क्यों कहा गया। क्लियर हुआ। और इनको हम और क्या कहते हैं, इन सभी को हम एक दूसरे के एनोमर्स भी कहते हैं, एनोमर्स भी कहा जाता है, इन सभी को एनोमर्स भी कहा जाता है। तो मैं आपको दो मिनट दे रही हूँ, फटाफट से इसको पहले नोट करेंगे सभी। <clears throat> हाँ जी, इसको सबसे पहले नोट करेंगे सभी, फटाफट से लिखो। चलो ये तो फिशर फॉर्मूला था, अब ना इसका हावरथ फॉर्मूला भी लिखते हैं, ठीक है, हैवरथ फॉर्मूला, सॉरी मेरी प्रोनाउंसिएशन अगर गलत है तो, ठीक है। आइए उसको लिखते हैं, देखना वो बहुत सिंपल है, ये प्रैक्टिस करोगे ना बहुत इजीली तुम्हें हो जाएगा, ठीक है।
अच्छा, अब इसकी जब हैवरथ स्ट्रक्चर की बात करते हैं या हैवरथ फॉर्मूला की बात करते हैं तो यहाँ पर ये क्या बनता है, क्लोज रिंग लाइक स्ट्रक्चर है ना, उसी की तरह लिखते हैं। अब ना जो ग्लूकोज की बात करते हैं तो glucose is somewhat related to, हम यहाँ पर जब बनाएंगे इसका स्ट्रक्चर तो आपने देखा होगा अभी ऐसे है, ऑक्सीजन मैंने एक बॉन्ड किया, देखो अगर आप इसको ध्यान से यहाँ देखेंगे तो हमने क्या किया, ये क्लोज रिंग लाइक स्ट्रक्चर में ऑक्सीजन आया ना, तो इसको हमने इस तरह से शो किया। अब यहाँ पर ना आपको इजी बनाने के लिए आप क्या कर लो, ये बोल दो ये कार्बन वन है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, ये फाइव है। अब पता है क्या करना, यहाँ पर ऐसे बॉन्ड्स लगा दो, ये बॉन्ड्स है मान लो, ध्यान देना मैं जो चीज बोल रही हूं उस पर गौर देना, जो लेफ्ट साइड पर आपको गिवन होगा उसको टॉप पे लिखो, जो आपको राइट हैंड साइड पर गिवन होगा भाई उसे बॉटम पे लिखो। इन चीजों का ध्यान देना, कैसे समझाती हूँ देखो, वापस आते हैं यहाँ। लेफ्ट साइड पर जो लिखोगे, ये राइट होती है लेफ्ट होती है, लेफ्ट पर क्या लिखा है, पहले कार्बन पे हाइड्रोजन, तो इसको टॉप पे लिखेंगे, हाइड्रोजन पहले कार्बन है टॉप पे लिखेंगे। अच्छा राइट पे क्या लिखेंगे, राइट पे जो है उसको बॉटम पे लिखेंगे। राइट पर क्या है, OH है मैम, राइट पर क्या है, OH है मैम, ठीक है जी। वापस आ जाओ सेकंड कार्बन पर, लेफ्ट पर क्या है, H है, राइट पर क्या है, OH है। लेफ्ट पर H है तो ऊपर H आएगा और नीचे क्या आ जाएगा, OH आ जाएगा। समझ रहे हो ना कैसे लिखना है इसको, इजी लग रहा है। चलो वापस आ जाओ, थर्ड कार्बन पर आ जाओ, लेफ्ट पर क्या है, OH है, राइट पर क्या है, H है मैम। लेफ्ट पर OH है तो ऊपर अब OH आएगा और नीचे H आ जाएगा। अच्छा आगे आ जाओ, वापस आ जाओ। अच्छा लेफ्ट पर क्या है, H है, राइट पर क्या है, OH है। लेफ्ट पर क्या है, H है, राइट पर क्या है, OH है। समझ रहे हो, सिंपल है। अच्छा वापस आ जाओ मैम, लेफ्ट पर क्या है, H है, और राइट पर इस बार क्या है। अब देखो जब आप इसका लिखने लगते हो तो ये सिंपल है, यहां पर आपका इधर CH2OH आएगा और यहां H आएगा, बस इतना ध्यान देना। क्लियर हुआ? ठीक है, तो ये कौन सी फॉर्म है, ये आपकी अल्फा फॉर्म है, alpha alpha D positive glucose. अच्छा बीटा फॉर्म को ऐसे रिप्रेजेंट करें, चलो करते हैं, चलिए करते हैं, स्टार्ट करते हैं। कैसे करेंगे, वापस आ जाओ। यहाँ लेफ्ट पर क्या है, OH, राइट पर क्या है, H। लेफ्ट पर क्या है, OH, राइट पर क्या है, H। वापस आ जाओ, फिर क्या है, HOH, HOH। चलो नेक्स्ट पे, नेक्स्ट पर क्या है, HOH। अरे मैं गलत कर रही हूँ, OHH, सॉरी, हाँ OHH। चलो अगला क्या है, HOH, और लास्ट में you know that it is CH2OH और यहां आ जाएगा H। क्या सभी को क्लियर हुआ? Everyone, is it it was easy for you? ये कौन सी फॉर्म है, ये बीटा फॉर्म है। तो ये कौन से आपके स्ट्रक्चर हमने बनाए हैं, ये हमने क्लोज्ड स्ट्रक्चर बनाए हैं।
क्या सभी को क्लियर हुआ? ये कौन सा स्ट्रक्चर है? ये आपकी क्लोज्ड स्ट्रक्चर है, इसको लिख लो फटाफट से। <clears throat> अच्छा, अब इसका ना, इसका नाम ये इनकरेक्ट हो जाएगा, क्यों? क्योंकि इसको ना ग्लूकोपायरेनोस के नाम से जानते हैं। क्यों? क्योंकि ये ना जो हमारा पायरन होता है ना, पायरन, उससे क्वाइट मतलब ऑब्जर्व किया गया है, तो वहां से लिया गया। तो क्या नाम इसका हो जाएगा? ये किससे सिमिलर है? पायरन के स्ट्रक्चर से क्वाइट सिमिलर है। हाँ अलग बात है, यहाँ पर ग्रुप्स अलग अलग लगे हैं, लेकिन ये क्या है? ग्लूकोपायरेनोज हो जाएगा क्योंकि वहां से डिराइव किया गया। तो इसको आप लिख लीजिएगा, और अल्फा डी पॉजिटिव ग्लूकोपायरेनोज, क्योंकि ये जो स्ट्रक्चर है, क्योंकि अगर आपको अल्फा डी ग्लूकोज वहां दिया जाएगा तो आप फिशर प्रोजेक्शन बनाएंगे, लेकिन अगर आपको वहां मेंशन कर दे अल्फा डी ग्लूकोज, आप हैवरथ प्रोजेक्शन फॉर्मूला बनाओ तो आप बना दो, अदरवाइज अगर वो डायरेक्ट भी लिख सकता है अल्फा डी ग्लूकोपायरेनोज, और यहाँ बीटा डी पॉजिटिव ग्लूकोपायरेनोज लिख लो इसको पहले फटाफट से। यहीं पर ग्लूकोज तो फिनिश होता है, अब हम स्टार्ट करने जा रहे हैं फ्रक्टोज के बारे में। फटाफट से लिख लो ताकि हम फ्रक्टोज पर चलेंगे। <laughs> वीडियो को पॉज करके लिख लिया करो, ठीक है। चलो अब स्टार्ट करते हैं फ्रक्टोज के बारे में। तो फ्रक्टोज क्या है? अभी हमने देखा था ग्लूकोज क्या है, वो एल्डोहेक्सोज था। तो फ्रक्टोज क्या है? फ्रक्टोज है कीटोहेक्सोज। क्यों? क्योंकि यहाँ पर कीटोनिक ग्रुप है, इस वजह से। It is obtained along with glucose by the hydrolysis of disaccharide. देखो जब सुक्रोज की आप हाइड्रोलिसिस करवाते हो तो you know this, अब इसको तो नहीं भूल गए ना इतने में, C twelve H twenty two O eleven ये क्या है? ये सुक्रोज है। इसकी हाइड्रोलिसिस करवाने जा रहे हो, क्या करवाने जा रहे हो? हाइड्रोलिसिस। तो C six H twelve O six glucose मिलेगा और C six H twelve O six क्या मिलेगा? ग्लूकोज तो मिलेगा ही मिलेगा, साथ ही साथ आपको फ्रक्टोज भी मिलेगा। ग्लूकोज पढ़ लिया, फ्रक्टोज की बारी है। ग्लूकोज में एल्डिहाइड ग्रुप था, फ्रक्टोज में कीटो ग्रुप है। It is naturally occurring monosaccharide जो कि फ्रूट्स में मिलता है, हनी में मिलता है, वेजिटेबल में मिलता है, और प्योर फॉर्म में इसको हम एज अ स्वीटनर के तौर पर भी इस्तेमाल करते हैं। क्या सभी को क्लियर हुआ? अब देखो दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला तो सेम है, लेकिन गड़बड़ कहाँ हो रही है मैम? इसके अंदर फंक्शनल ग्रुप क्या है हमारे पास? कीटोन है। तो आइए इसको ड्रॉ करते हैं। तो देखो इसको कैसे ड्रॉ करेंगे, सबसे पहले क्या आएगा? सी एच टू ओ एच आएगा, उसके बाद क्या आएगा? Ketonic group, C double bond O. आपको पता होना चाहिए सी डबल बॉन्ड ओ के इर्द गिर्द कार्ब, कार्बन की चेन होनी चाहिए, इसीलिए सेकंड कार्बन पर हमें कीटो ग्रुप यहाँ देखने को मिलता है। अब अगर आपका ये पहला कार्बन है, ये दूसरा कार्बन है, तो ध्यान देना ये आपका तीसरा कार्बन होगा, ये आपका चौथा कार्बन होगा, ये आपका पांचवा कार्बन होगा, और यहाँ लास्ट में सी एच टू ओ एच आ जाएगा सिक्स्थ कार्बन पे। क्या सभी को क्लियर हुआ? इतना क्लियर हुआ ना? पहला, दूसरा, उसके बाद तीसरा, चौथा, पांचवा और फिर सी एच टू ओ एच आ जाएगा। अब यहाँ पर ध्यान से देंगे, यहाँ ये ओ एच है, ये एच आ जाएगा, ये एच एच और यहाँ आ जाएगा ओ एच ओ एच। ये किसका स्ट्रक्चर है? ये हमारा आ, किसका स्ट्रक्चर हो जाएगा? ये हमारा फ्रक्टोज का हो जाएगा।
या फिर कीटो हेक्सोस का भी आप कह सकते हो। ये किसका हो जाएगा? फ्रक्टोज का हो जाएगा। क्या सभी को क्लियर है? अच्छा, अब ये कैसा है, इसको कैसे लिखेंगे? क्या इसका नाम फ्रक्टोज होगा? नहीं, यहाँ देखो OH ग्रुप जो लास्ट वाला हमारा, जो लास्ट वाला कायरल कार्बन है उस पे OH ग्रुप राइट हैंड साइड पर है, तो ये भी क्या हो जाएगा? डी पॉजिटिव पॉजिटिव, किस लिए? क्योंकि ये अब सॉरी ये पॉजिटिव नहीं होगा। एक चीज और, एक चीज और, ग्लूकोज हमारा जो था वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी था, लेकिन फ्रक्टोज हमारा लेवियो रोटेटरी है, इसीलिए इनके बीच में नेगेटिव आएगा। ग्लूकोज में पॉजिटिव क्यों लगाया? क्योंकि वो डेक्स्ट्रो रोटेटरी है, ये क्या है? लेवियो रोटेटरी है। समझ पा रहे हो? समझ रहे हो ना? ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड की बात हो रही है, तो ये क्या आएगा? डी नेगेटिव फ्रक्टोज आएगा। दोनों का मॉलिक्यूलर फॉर्मूला सेम है, लेकिन डिफरेंस कहाँ आ रहा है? एक तो आपकी ग्रुप में आ रहा है और दूसरा उसकी ऑप्टिकली एक्टिव में आ रहा है। क्या सभी को क्लियर हुआ? Everyone is it clear to you all? अच्छा चलो आगे चले। Okay let us proceed further, चलें आगे चलें। चलिए अब ना मैं आप सभी के लिए एक होमवर्क है ट्राई करने को दे रही हूं, ज्यादा मुश्किल नहीं है, सिर्फ ट्राई करने को। आप लोगों ने फ्रक्टोज का सिर्फ ट्राई करना है, मैंने आपको ये स्ट्रक्चर बना दिया है, आपने फ्रक्टोज का फिशर प्रोजेक्शन फॉर्मूला ट्राई करना है। होमवर्क मैं ट्राई बोल रही हूँ, नेक्स्ट लेक्चर में मैं आपको बनवा के दिखा दूंगी Fischer projection formula, I will make it, but I want एक बार आप ट्राई करके देखो। देखो जैसे ग्लूकोज को किया, हाँ एक बार अगर आपको लगता है भी ठीक है आपको आता है तो बहुत अच्छी बात है, फिर आप उसका हैवरथ फॉर्मूला बनाइए। अगर फिशर वाला आता है, नहीं आता तो एक बार ट्राई करो, सो that आप देख लो। एक चीज मैं आपको और बताती हूँ, यहाँ पर कार्बन डबल बॉन्ड हो यहाँ है, तो यहाँ पर, यहाँ पर खेल होने वाला है, समझना। पिछले वाले केस में जहां पर कार्बन डबल बॉन्ड होता वहां पर हम देख रहे थे, यहाँ पर, यहाँ पर आपको कुछ देखने को मिलेगा, there will be a change over here something, तो इस चीज का ध्यान दीजिएगा। बाकी मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर के अंदर इसको बहुत ही डिटेल में बता दूंगी स्टूडेंट्स। तो हमारा जो आज का सेशन है वो हम फ्रक्टोज के, अम, बेसिक इस पे ही कंप्लीट करते हैं, ठीक है। अब आपको before ending this session, before ending this session students, homework आपको मैं बता दूं साफ। होमवर्क आपका क्या है, आपको प्रैक्टिस शीट मिलेगी, आपने प्रैक्टिस शीट के जो क्वेश्चंस हैं उनको सॉल्व करना है। तो प्रैक्टिस शीट के क्वेश्चन सॉल्व करेंगे तो जितना आज हमने टॉपिक पढ़ा है वो सभी उसके अंदर कवर हो जाएगा। दूसरी चीज, you need to read your NCERT। आपने क्या करना है, NCERT रीड करना है जितना अभी तक हमने पढ़ा है। तो नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम आगे प्रोसीड करेंगे। मेरे हिसाब से आपका इंटरेस्ट डेवलप हो चुका होगा biomolecules चैप्टर में भी, आपको इंटरेस्टिंग भी लगा होगा। और ये नंबर तो कहीं नहीं जाने वाले हैं, है ना, क्योंकि बहुत ईजी लग रहा है जब आप इसे ड्रॉ करके देखते हैं। तो NCERT से रीड कीजिए, प्रैक्टिस शीट को सॉल्व कीजिए स्टूडेंट्स, है ना, ताकि हम मिलेंगे कल नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। नेक्स्ट लेक्चर की लेंथ थोड़ी सी ज्यादा हो सकती है, है ना, ठीक है, ताकि क्योंकि हमें चैप्टर उसके अंदर हम सम अप कर देंगे। ज्यादा टफ चैप्टर नहीं है, इजी चैप्टर है, ध्यान से करेंगे, NCERT रीडिंग साथ में रखेंगे तो सब हो जाएगा। तो एंड करने से पहले आपके लिए कुछ लाइंस हैं। यूं ही नहीं मिलती राह को मंजिल, यूं ही नहीं मिलती राह पर मंजिल, एक जुनून सा दिल में जगाना होता है। पूछो चिड़िया से, पूछो चिड़िया से कैसे बना आशियां, पूछो चिड़िया से कैसे बना आशियां, बोली भरनी पड़ती है उड़ान बार बार, भरनी पड़ती है उड़ान बार बार, तिनका तिनका उठाना होता है। तो आपके छोटे छोटे एफर्ट्स जो है ना, वही आपके बड़े गोल तक आपको लेकर जाएंगे। ऐसा नहीं है भी रातों रात आपको सक्सेस मिल जाएगी, नहीं, ऐसा नहीं होता। अगर आप सोचो आप एक दिन पढ़ लो और आप एक्सपेक्ट करो भी आपके बहुत अच्छे नंबर आएंगे, गलत, बहुत गलत, फिर आप खुद को झूठ बोल रहे हैं। जागो इस चीज से, आप छोटे छोटे एफर्ट्स करो डेली। आपका सुबह से लेकर रात तक का जो छोटा सा एफर्ट होगा ना, पिछले दिन से कुछ बेटर करने की जो चाह होगी ना, वही आपको आगे लेकर जाएगी। इस चीज का आप हमेशा ध्यान रखो। आप ये देखो क्या आप अपना कल से बेहतरीन दिन बना पा रहे हो, मतलब कल जितने आपने एफर्ट्स किए थे क्या उससे अब आप कुछ थोड़े से ज्यादा एफर्ट कर पा रहे हो? अगर कर पा रहे हो ना तो तुम सही डायरेक्शन में जा रहे हो, और अगर नहीं कर पा रहे हो, उल्टा खराब ही कर रहे हो, जितना कल पढ़ रहे हो तो उससे कम पढ़ रहे हो, तो फिर तुम भूल जाओ। सक्सेस जो है वो कॉन्टिन्यूअस एफर्ट से मिलती है, day in and day out efforts चाहिए ही चाहिए। और सपना है तो पूरा भी करना है, और करना है ना तो हौसला, हिम्मत और संकल्प चाहिए, और वो रखो, उसे मेंटेन करो, है ना, और प्रूव करो भी यस हम भी कुछ कर सकते हैं। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर, जो कि हमारा लास्ट लेक्चर होने वाला है संकल्प बैच का, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। Till then keep smiling, keep learning. Thank you so much and have a good day.